पूर्णिया से निर्दलीय सांसदी जीत के संसद भवन में पहुंच के पप्पू यादव शपथ ग्रहण कर रहे थे। इसी बीच बीजेपी का एक नेता उन्हें टोक देता है, जिसके बाद पप्पू यादव बमक के फायर हो जाते हैं और कहते हैं कि आप हमको सिखाइएगा, आप दया और कृपा से जीत के आते हैं और हम अकेले जीत के आते हैं, आप हमको मत सिखाइए। चार बार से निर्दलीय सांसदी जीते हैं, आपको सिखाने का कोई हक नहीं बनता। क्या है पूरा माजरा, क्या है पूरा मामला, क्यों बमक गए पप्पू यादव और क्यों ये उनका बयान जो है पूरे संसद भवन में तूल पकड़ने लगा, इस पूरी जानकारी से हम आपको अवगत कराएंगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मैं आपको बता दूं, पूर्णिया से निर्दलीय सांसद जीते हुए पप्पू यादव हमेशा चर्चा में बने रहते हैं, कभी अपने बयानों को लेके, कभी अपनी बातों को लेके, और जिस तरीके से वो मीडिया में छाए रहते हैं वो बहुत ही अलग है और बताता है कि पप्पू यादव की फैन फॉलोइंग पूर्णिया में क्या है। जब वो पूर्णिया से जीत के संसद भवन में पहुंचते हैं और शपथ ग्रहण करते हैं, शपथ ग्रहण वो मैथिली भाषा में शुरू करते हैं और साथ ही साथ प्रणाम पूर्णिया, प्रणाम बिहार से उनका शपथ ग्रहण जो है वो शुरू होता है और इस बात से पूरा संसद भवन गूंज उठता है। इसके बाद वो एक टी शर्ट पहन के पहुंचे होते हैं जिसके ऊपर लिखा हुआ होता है री नीट, यानी नीट की परीक्षा की जांच होनी चाहिए और नीट की परीक्षा जो है वो दोबारा होनी चाहिए। इन सब बातों का जिक्र करने लगते हैं। उसके बाद शपथ ग्रहण बीतने के तुरंत ही बाद जो प्रोटेम स्पीकर है उसके बगल से खड़े होके बिहार के विशेष राज्य की दर्जा की मांग करने लगते हैं और तमाम बिहार की मुद्दों को उठाना वहां पे वो शुरू करते हैं। जिसके बाद वहां पे बैठे हुए किरण रिजिजू, जो कि बीजेपी के खासकर एक नेता हैं और मंत्री भी हैं, वो उन्हें टोक देते हैं कि अभी ये बयान ठीक नहीं है, जिसके ऊपर पप्पू यादव बमक के फायर हो जाते हैं और कहते हैं कि मैं चार बार निर्दलीय सांसदी जीता हूं, मैं किसी के कृपा और भरोसे पे नहीं रहता, अकेले जीता हूं, आप हमको सिखाइएगा कि कैसे क्या बोलना होता है। जब इस तरीके का उनका बयान सामने आता है तो संसद भवन का माहौल अशांत हो जाता है। कुछ लोग सकते में आ जाते हैं कि आखिरकार पप्पू यादव ने ऐसा क्यों बोला, ऐसा कैसे बोल दिया, क्योंकि किसी भी संसद भवन में जब पहले दिन जब शपथ ग्रहण होता है तो उस दौरान सिर्फ शपथ ग्रहण किया जाता है, किसी और विशेष मुद्दे को नहीं उठाया जाता है। लेकिन पप्पू यादव ने न कि सिर्फ मुद्दा उठाया बल्कि किरण रिजिजू को लथाड़ भी दिया और वहीं पे खड़ी खोटी सुनाने लग जाते हैं, जिसको लेके बवाल मच जाता है संसद में और कुछ समय तक संसद का जो माहौल है वो अशांत हो जाता है। मैं आपको बता दूं, पूर्णिया से निर्दलीय जीते हुए सांसद पप्पू यादव चार बार तो निर्दलीय जीते हैं और इस बात का उन्होंने जिक्र भी किया कि मैं चार बार निर्दलीय जीता हूं, आप हमको मत सिखाइए कि क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना है। जिसके बाद किरण रिजिजू तो चुप हो जाते हैं और बीच में प्रोटेम स्पीकर जो है बीच बचाव करते हैं, वो कहते हैं कि पप्पू यादव अब आप शांत हो जाइए। पप्पू यादव जब बिहार के मुद्दों को उठा रहे होते हैं तब भी प्रोटेम स्पीकर कहते हैं कि अब बस करिए, रहने दीजिए, आपका जो है शपथ ग्रहण हो गया है, अब वापस आप अपने सीट पे जाइए। लेकिन पप्पू यादव किसी की बात नहीं सुनते और अपनी बातों को कहते रह जाते हैं, जिसके बाद किरण रिजिजू जो है उन्हें टोक देते हैं कि आप ये क्या बोल रहे हैं, और पूरा वहां से बवाल जो है वो कटना शुरू हो जाता है। हालांकि जो इन्होंने बोला है संसद भवन के शपथ ग्रहण के दौरान, तो उस भाग को काट दिया जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं यह विषय जो है वो चर्चा का विषय बन जाता है। जब वो मीडिया से बातचीत कर रहे होते हैं तब भी इस बात का वो जिक्र करते हैं कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि विशेष राज्य का दर्जा तो मिले, साथ ही साथ नीट की परीक्षा जो है वो दोबारा होनी चाहिए, और इस बात का उन्होंने जिक्र कर दिया, जिसके बाद कहीं ना कहीं माहौल जो है वो बिहार का गरमाया हुआ है, बिहार में सियासत तेज हो गई है। और मीडिया से बात करने के दौरान उन्होंने ये भी बताया कि बिल्कुल मैं चार बार का जीता हुआ सांसद हूं और मैं ये जानता हूं कि क्या होता है संसद का प्रोटोकॉल, और इस बात की पूरी जानकारी उन्होंने दी भी है। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके और जिस तरीके से पप्पू यादव बमक गए थे, इस बात को लेके जो माहौल बना था सांसद का, उस बात को लेके आप क्या सोचते हैं, कृपया कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचाइएगा। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।